ये सलमान खान का डायलॉग तो हमने सुना ही होगा
मुझ पर एक एहसान करना कि मुझ पर कोई एहसान ना करना।
और ये डायलॉग हम मिडिल क्लास लोगों का फेवरेट है। अब डायलॉग तो ठीक है, लेकिन ये एटीट्यूड हमें आगे बढ़ने से रोक देता है, क्योंकि ये चीज़ हमने अपने घर वालों से सीखी है कि जो भी करो बस खुद करो, दूसरों से चीटिंग मत करो। लेकिन इस पर सर आइजैक न्यूटन कहते हैं कि if I have seen further than others it is because of standing on the shoulder of giants. यानी वो लाइफ में सिर्फ इसीलिए आगे बढ़ पाए क्योंकि जो भी उनसे लाइफ में आगे थे उन्होंने उन सब का काम सीखा और उनसे मदद मांगी। देखो, इवन अश्नीर ग्रोवर कहते हैं कि वो दीपिंदर गोयल को स्टार्टअप की दुनिया में अपना ग्रैंडफादर मानते हैं क्योंकि उन्होंने उनसे डायरेक्टली इनडायरेक्टली बहुत कुछ सीखा है। स्टीव जॉब्स ने रेगिस मैकीना से मार्केटिंग सीखी, माइकल एंजेलो ने लियोनार्डो दा विंची से पेंटिंग और स्कल्पटिंग सीखी और even Elon Musk Larry Ellison से मेंटरशिप लेते हैं। अगर ये लोग भी कह देते कि मुझ पे एक एहसान करना, मुझ पे कोई एहसान मत करना, तो हम कभी भी इनके नाम नहीं जानते। तो नवल रविकांत के अकॉर्डिंग सात ऐसी चीजें हैं जो हमें कभी भी सक्सेसफुल नहीं होने देती। इसमें सबसे पहली चीज है not using leverage. Life में ये चार चीजें हैं जो हमें लेवरेज देती हैं, जिसके बिना हम बहुत जल्दी सक्सेसफुल नहीं हो सकते। इनमें सबसे पहली है लेबर लेवरेज, यानी अगर आप हर रोज आठ घंटे काम कर रहे हो तो बहुत ज्यादा will power से आप अस्सी घंटे का काम हर रोज नहीं कर सकते। उसके लिए आपको और लोगों को हायर करना पड़ेगा। सेकंड आता है कैपिटल लेवरेज, जिसका मतलब यह है कि अगर जरूरत पड़े तो इन्वेस्टर से पैसे लेना और उस पैसे से अपने काम को एम्पलीफाई करना। थर्ड और फोर्थ आता है कोड और मीडिया। कोडिंग करके अगर हम कोई पीस ऑफ सॉफ्टवेयर बनाते हैं तो उसमें एक बार का खर्चा आता है और उस सेम सॉफ्टवेयर को बार बार बेचा जा सकता है। नेक्स्ट आता है media, for example YouTube, Facebook etcetera. अब जैसे मैं ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ तो मेरे एक एफर्ट से ये बहुत सारे लोगों तक पहुंच सकती है और ये एक तरीके की लेवरेज है। इसका हम एक रियल लाइफ एग्जाम्पल लेते हैं। देखो, लुलुलेमन एक बहुत बड़ा ब्रांड है और इसने सबसे पहले योगा के लिए कपड़े बनाना शुरू किया था, लेकिन जो इसके फाउंडर है चिप विल्सन, इन्हें शुरू में योगा के बारे में कुछ भी नहीं पता था। इनका बैकग्राउंड किनेसियोलॉजी में था, यानी जो ह्यूमन का शरीर है वो मूव कैसे करता है। तो सबसे पहले तो इन्होंने अपने दोस्तों का एहसान मांगा, यानी इन्होंने लेवरेज को यूज किया और अपने दोस्तों से नॉलेज मांगी योगा के बारे में। फिर इन्होंने लेवरेज यूज करी कनेक्शंस की और कनाडा में जो लोकल योगा कम्युनिटी थी उन्हें अपने शुरू के योगा कपड़े दिखा के उनसे फीडबैक मांगा। फिर इन्होंने किसी और के लेबर को यूज करके लेवरेज लिया। लुलुलेमन शुरू में अपने कपड़े नहीं बनाता था और उन्होंने एग्जिस्टिंग जो मैन्युफैक्चरर्स थे उनकी हेल्प ली। इसके बाद इन्होंने कैपिटल वाला लेवरेज यूज किया और एडवेंट इंटरनेशनल से पैसे लिए। फिर इन्होंने अपनी एप्लीकेशन और वेबसाइट बनाने के लिए भी दूसरे लोगों से लेवरेज ली। इन शॉर्ट इनका ये डायलॉग था कि मुझ पे एक एहसान करना, कि मुझ पर एहसान करते रहना। नेक्स्ट माइंडसेट जो हमें आगे नहीं बढ़ने देता वो ये है कि हम मानते हैं कि जो वेल्थ है वो एक जीरो सम गेम है। आइए इसे एक स्टोरी से समझते हैं। हम सब ये मानते हैं कि वेल्थ एक पिज्जा की तरह है जिसमें बहुत ही फिक्स्ड नंबर ऑफ स्लाइसेस हैं। अगर किसी ने उस पिज्जा में से एक स्लाइस उठा लिया तो बाकी के जो लोग हैं उनके लिए कम स्लाइस बचेंगे, यानी एक जीरो सम गेम है। लेकिन वेल्थ क्रिएशन एक्चुअल में इससे बिल्कुल ऑपोजिट है, जिसमें हम बहुत से लोगों की मदद लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल इमेजिन कीजिए कि आपके पास एक बहुत अच्छी रेसिपी है पिज्जा बनाने के लिए, लेकिन आप ये अकेले नहीं कर सकते, इसलिए आप फार्मर्स के पास जाते हो जो कि आपको रॉ मटेरियल जैसे कि आटा, चीज वगैरह प्रोवाइड करेंगे। रियल लाइफ में इन्हें हम इन्वेस्टर्स कहते हैं। फिर आपको एक डिलीवरी पर्सन चाहिए, यानी कि एम्प्लॉइज जो आपका पिज्जा डिलीवर करेंगे दूसरे लोगों तक। इन शॉर्ट आप एक नहीं, आप हजारों पिज्जा बना सकते हो। अगर इसके लिए मैं दूसरा एग्जाम्पल लूं, मान लीजिए दो लोग एक बीच में खड़े हैं। एक आदमी बहुत मेहनत करके एक बेलचा और बहुत सारा सामान लेके आता है ताकि वो एक किला बना सके। इसके पास जब बाकी लोग आते हैं और कहते हैं सर क्या हम आपकी ये किला बनाने में मदद करें, तो वो एकदम गुस्से से बोलता है नहीं नहीं हट जाओ, मैं इसे खुद बनाऊंगा। और वो बहुत मेहनत के बाद उस किले को तैयार करता है। उसे लगा कि जब बाकी लोग आएंगे तो वो उस किले को भी क्लेम करेंगे, और ये है एक फिक्स्ड माइंडसेट। लेकिन वहीं पर उसके साथ जो एक और आदमी है, उसे पता है कि बीच में बहुत मिट्टी है और वो जितने चाहे उतने किले बना सकता है। उसके पास किले बनाने का स्किल तो है, लेकिन उसके पास बेलचा और बाकी सामान नहीं है। तब वो वहां पर खड़े लोगों को बोलता है कि क्या आप लोग मेरी मदद कर सकते हो किला बनाने के लिए, तो वो सबको उनके स्किल सेट के अकॉर्डिंग काम दे देता है और वो एक नहीं बल्कि बहुत से किले बनाता है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है foundation in maths and logic. अगर मैं आपको कहूं कि आप पांच लाख रुपए हर महीने लोगे जब तक आप जिंदा हो, या फिर दस करोड़ रुपए एक बार। एक्चुअली ये सवाल बहुत से लोगों से पूछा गया और सबने एक ही आंसर दिया
पाँच लाख। पाँच लाख। पाँच लाख। Five lakh.
कि हम पांच लाख रुपए हर महीने लेंगे, दस करोड़ रुपए एक बार क्यों लें? और ये पांच लाख रुपए का आंसर एक्चुअल में गलत है, क्योंकि अगर हम दस करोड़ की एफ डी भी करवा लेते हैं और हमें सात से नौ परसेंट भी मिलते हैं तो भी ये पर मंथ पांच लाख रुपए से ज्यादा होंगे। अब हम में से बहुत से लोग बोल रहे होंगे कि यार एफ डी में नौ परसेंट कौन देता है। तो वैसे अगर हम सूर्योदय एस एफ बैंक देखें तो ये हमें eight point six five percent तक दे रहा है। उत्कर्ष एस एफ बैंक देखें तो यहाँ पर एट पॉइंट फाइव परसेंट मिल रहे हैं और इवन कई बैंक्स तो हमें नाइन पॉइंट वन परसेंट तक का रेट दे रहे हैं। अब जनरली हमारे मन में दो सवाल आ रहे होंगे, वन, मुझे ये एफ डी के रेट्स कैसे पता, और टू, ये तो छोटे बैंक हैं, अगर ये बंद हो गए तो। और ये दोनों एकदम ठीक सवाल हैं। तो पहले क्वेश्चन का आंसर है कि मुझे बैंक के एफ डी के रेट स्टेबल मनी ऐप से पता चले हैं, और सेकंड आंसर कि ये छोटे बैंक हैं, तो यस ये छोटे बैंक्स हैं, लेकिन हमें D I C G C insurance provide करता है। यानी अगर हम पांच लाख से कम की एफ डी इन बैंक्स में रखते हैं और इन बैंक्स को कुछ भी होता है तो हमारे पैसे इंश्योर्ड रहेंगे। स्टेबल मनी ऐप में एफ डी खोलना बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने सूर्योदय एस एफ बैंक सेलेक्ट किया, उसके बाद स्टार्ट इन्वेस्टिंग पर क्लिक किया, फाइनली टेन्योर सेलेक्ट किया, let's say two to three years और नीचे टू ईयर टू डेज। उसके बाद पैन और आधार वेरिफिकेशन के बाद मैं अपनी एफ डी स्टार्ट कर सकता हूँ। अब सवाल आ रहा होगा कि विड्रॉल का क्या, तो यहाँ विड्रॉल के टाइम में चौबीस से अड़तालीस घंटे में पैसे हमारे बैंक अकाउंट में आ जाते हैं। ये सारी इंफॉर्मेशन हमें स्टेबल मनी ऐप में मिल जाएगी, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब हम में से कई लोग बोलेंगे कि यार मैंने पांच लाख पर मंथ का ऑप्शन तो इसीलिए लिया क्योंकि मुझे पता है दस करोड़ मैनेज करना भी तो आसान नहीं है, इतनी सरदर्दी हम क्यों लें। पर बात यह है कि जब मैंने आपसे ये सवाल पूछा कि आप इन दोनों ऑप्शन में से कौन से चूज करेंगे, आपने अपने दिमाग में प्रोसेसिंग की थी कि नहीं? अगर की थी तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप उन रेयर लोगों में से हैं और आप कमेंट करके नीचे बता सकते हैं, लेकिन मुझे पता है कि मैक्सिमम लोगों के मन में ये कैलकुलेशन हुई ही नहीं। और नवल रविकांत के अकॉर्डिंग मैथ्स और लॉजिक ही वो बेसिक कंपोनेंट्स हैं जिससे कोई भी चीज़ सीखी जा सकती है, और अगर ये बेसिक कंपोनेंट हमें नहीं पता तो हम कहीं ना कहीं लैग करेंगे ही करेंगे। थर्ड एग्जाम्पल आता है कि we keep on playing the status game. ये देखो, ये है इंस्टाग्राम की पोस्ट जहां लोग एक ही पोस्ट में फोटो खिंचवा रहे हैं और दिखा रहे हैं कि वो कितने खुश है, जबकि रियलिटी में जब वो एक्चुअल में ट्रैवल कर रहे हैं तो वो उस चीज़ को एंजॉय नहीं कर रहे, वो सिर्फ फोटोग्राफ खींच रहे हैं ताकि वो बाकी लोगों को ये दिखा सकें कि वो एंजॉय कर रहे हैं। और ये स्टेटस गेम हम खेलते रहते हैं और इसी की वजह से हमें ऐसी न्यूज़ सुनने को मिलती है जहां पर एक कपल ने आईफोन खरीदने के लिए अपने बच्चे तक को बेच दिया। देखो, वेल्थ एक जीरो सम गेम नहीं है, लेकिन स्टेटस एक जीरो सम गेम है और इसे जीतने का एक ही तरीका है कि हम ये गेम ही ना खेलें। इसको समझने के लिए मैं आपको दोबारा से कछुए और खरगोश की स्टोरी सुनाता हूँ। आपने इनकी एक रेस की स्टोरी तो सुनी है, लेकिन इनकी एक्चुअल में चार बार रेस होती है। पहली रेस में खरगोश जल्दी भागता है, वो ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है, रुक जाता है और कछुआ धीरे धीरे जीत जाता है। सेकंड रेस में खरगोश को गुस्सा आ जाता है, इस बार वो तेज भागता है, वो रेस्ट नहीं लेता और वो गेम को जीत जाता है। थर्ड रेस में कछुए को गुस्सा आता है और वो बोलता है कि हाँ, इस बार जो रेस ट्रैक है वो मैं डिसाइड करूंगा। दोनों रेस के लिए जाते हैं और जब तक रोड होता है खरगोश भागता रहता है, लेकिन जैसे ही आगे नदी आती है खरगोश रुक जाता है क्योंकि वो नदी पार नहीं कर सकता। कछुआ धीरे धीरे नदी तक आता है, खरगोश को देखता है, हंसता है और नदी पार करके अपनी रेस जीत जाता है। अभी तक ये तीनों स्टोरीज में स्टेटस गेम चल रही है, यानी ये गेम इस तरीके से डिजाइन की गई है कि एक को जीतने के लिए दूसरे को हारना ही पड़ेगा। लेकिन फिर होती है चौथी रेस, जहां पर ये दोनों एक दूसरे के साथ कंपीट नहीं करते बल्कि कोलैबोरेट करते हैं। जब तक जमीन आती है तब तक कछुआ खरगोश की पीठ पर रहता है। उसके बाद जब नदी आती है तो खरगोश कछुए की पीठ पर आ जाता है और नदी भी वो मिलके पार कर लेते हैं और इस तरीके से मिलकर वो हर बार अपना रिकॉर्ड ब्रेक करते हैं। नेक्स्ट मेंटालिटी जो हमें बार बार हराती रहती है वो ये है कि यार किस्मत होगी तो पैसे खुद आ जाएंगे, मेहनत क्यों करनी। लेकिन एक्चुअल में जो इंटेलिजेंट लोग हैं उन्होंने लक को भी डिफाइन किया हुआ है। ये लक चार तरीके की होती है। पहली लक है डम्ब लक। ये वो लक है यानी वो किस्मत है जो हमें से मैक्सिमम लोग समझते हैं, जो कि बस अचानक से आ जाती है। फॉर एग्जाम्पल, आप एक जंगल से जा रहे थे और आपको वहां पर एक दस करोड़ रुपए का नोटों से भरा हुआ बैग मिल गया और आपकी किस्मत चेंज हो गई। अब ये इतना रेयर इवेंट है कि आप मान के ही चलिए कि ऐसी डम्ब लक आपको अपनी लाइफ में नहीं मिलने वाली। अब सेकेंड टाइप ऑफ लक आती है लक फ्रॉम मोशन, यानी हम अपने लिए इतनी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करते हैं कि हमारी किस्मत हमें मिल ही जाती है। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास एक अच्छा आइडिया है, आपने खुद कोडिंग सीख के बहुत मेहनत करके उसकी बेसिक एप्लीकेशन तैयार कर ली है। अब आपको उसे एक्सपैंड करने के लिए इन्वेस्टर्स चाहिए। आप बार बार टेक मीटअप्स में जाते हो, हसल करते हो, वहां पर जितने भी लोग मिल रहे हैं उन्हें अपना आइडिया बताते हो, उनसे पूछते हो कि आप किस वी सी को जानते हो, उनके साथ मीटिंग करते हो, सौ दो सौ बार रिजेक्ट होते हो और फाइनली आपको एक ऐसा वी सी मिल जाता है जो आपके आइडिया पर पैसे लगाने के लिए तैयार है। ये जो लक है वो आपने खुद क्रिएट करी है, अपने मोशन से, अपने एफर्ट से।
Third type of luck जो हम क्रिएट कर सकते हैं वो है लक फ्रॉम अवेयरनेस, यानी अगर हम अपने को नॉलेजेबल रखें तो हम नई चीज़ों में लक क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि आपकी एक बेकरी की दुकान थी, वहां पर बार बार कस्टमर आ रहे हैं और आपसे पूछ रहे हैं कि क्या आपके पास कोई ग्लूटेन फ्री ऑप्शन है। अब अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप इसकी परवाह ही नहीं मारोगे, आप बोलोगे नहीं मेरे पास नहीं है। लेकिन अगर आप इसके बारे में रिसर्च करते और एक्चुअली में ग्लूटेन फ्री प्रोडक्ट्स बनाते तो आपके एग्जिस्टिंग केक के साथ आप एक नया वर्टिकल, एक नया प्रोडक्ट लॉन्च कर सकते थे जिससे आप ज़्यादा अर्न करने लगोगे। फोर्थ टाइप ऑफ लक जो डम लक से डिफरेंट है वो है यूनिक कैरेक्टर। माइट भी कोई मिस्त्री है जो हर बार किसी को अगर बेड बना के देता है, टेबल बना के देता है, तो वो सबसे अच्छा डिज़ाइन और हाईएस्ट क्वालिटी का काम करता है। अब माइट भी उसे कोई दुकान खोलनी है और दुकान खोलने के लिए उसके पास पैसे नहीं है, तो अगर उसे कभी भी एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलती है जहां पर उसने दूसरे इंसान के साथ पार्टनर करके एक दुकान खोल ली, तो ये लक कोई डम लक नहीं है, ये एक यूनिक कैरेक्टर लक है जिसे हम यूज करके अपने प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस को इंक्रीज कर सकते हैं। अगली चीज जो हमें आगे नहीं बढ़ने देती वो है एनवी यानी जेलेसी। अभी कुछ दिन पहले मेरे एक फ्रेंड ने अपने व्हाट्सएप में स्टेटस डाला था, उसने लिखा था ईर्ष्या पालो तो पालो वरना वही मृत्यु है। अब ये लाइन राइम नहीं करी, लेकिन इसमें बहुत बहुत डीप मीनिंग छुपा है। मीनिंग ये है कि अगर आप ईर्ष्या को पालते हो, यानी अगर आपको जेलेसी है किसी से, तो फिर उसे पालो, यानी इतना एक्शन ले लो कि उस चीज को आप अचीव कर लो। वरना अगर आपने किसी के अगेंस्ट जेलेसी पाली हुई है और आप साथ में एक्शन भी नहीं ले रहे हो तो ये मृत्यु के ही बराबर है, यानी this is equal to death. इसके बहुत से एग्जाम्पल हैं, कहीं तो मेरे नोन ही हैं। अब वो क्या करते हैं कि उनका ओवरवेट हो गया है, इंस्टाग्राम में वो अपने फ्रेंड्स की फोटोग्राफ देखेंगे देखेंगे कि वो कितने स्लिम हैं, और इस जेलिसी की वजह से वो एक्चुअल में जिम नहीं जा रहे, वो अपनी डाइट में कोई चेंजेस नहीं कर रहे, बल्कि और ओवर ईटिंग करके और ज्यादा अपना वेट बढ़ाई जा रहे हैं। इसलिए ये कोटेशन हमेशा याद रखना। अगली चीज जो हमें आगे नहीं बढ़ने देती वो है, यार बड़ी महंगी किताब है यार, इस पर मैं पैसे क्यों खर्चूं। वॉरेन बफेट कहते हैं कि मैं अपने आप में कमी समझ गया था कि मैं लोगों के सामने कभी भी नहीं बोल सकता, इसलिए उन्होंने डेल कार्नेगी का कोर्स कर लिया, how to make friends and influence people. और वो कहते हैं कोर्स के दौरान ही उनमें इतना करेज आ गया कि उन्होंने अपनी वाइफ को प्रपोज कर लिया और उनके पैसे तो वहीं वसूल हो गए।
I mean, I proposed to my wife during, during the Dale Carnegie course. So, I mean, I got my money's worth <laughs> right, right off, right, right during the course. I had the intellect to succeed, but I did, I, I did not have the persona. I was not put together as a person un, until I met her.
और आज उसी कोर्स की वजह से जब भी शेयर होल्डर्स के बीच में टॉक होती है वो आसानी से कुछ भी उन्हें कन्वे कर सकते हैं। अगर मैं खुद की बात करूं तो क्योंकि मैंने बचपन में कुछ बुक पढ़ ली थी, उसकी वजह से मेरा माइंडसेट इतना चेंज हो गया था कि अगर खुद मेरी लाइफ में बहुत नेगेटिव भी हो रहा होता था तो भी मैं पॉजिटिव रहता था। इवन ट्वेल्थ में जब मेरे फिफ्टी परसेंट आए तो भी मुझे यकीन था कि यार मैं कर लूंगा, अभी तो मैं पढ़ा ही नहीं हूँ। और क्योंकि बचपन में मैं अपने ऊपर इन्वेस्ट करता था, मैं जितने भी लोगों से मिला मुझे ऐसा लगता है कि मैंने कहीं ना कहीं उनकी लाइफ को पॉजिटिवली इंपैक्ट किया ही है। और GIGL एप्लीकेशन के थ्रू, जो कि मेरी लाइफ का अभी तक का बेस्ट काम है, मैं बहुत लोगों की लाइफ चेंज कर रहा हूँ। वैसे भी डेल कार्नेगी इस दुनिया में तो है नहीं, इसलिए उनका कोर्स तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन हाँ उनकी book how to make friends and influence people free में हिंदी में अवेलेबल है GIGL ऐप में, जहां पर दो सौ ज़्यादा बुक समरीज हिंदी में फ्री में अवेलेबल है।
और हर हफ्ते हम इसमें एक फ्री बुक समरी ऐड करते रहते हैं। और पिछले चार सालों से बिना कोई भी संडे मिस किए हम हर हफ्ते यहाँ पर फ्री बुक ऐड किए जा रहे हैं। अगर आपको लगता है कि हमारा काम अच्छा है तो आप इसकी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जिसको लेने के बाद यहाँ पर दो हज़ार से ज़्यादा बुक्स अनलॉक हो जाती है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में दे दिया है। दोस्तों, ये सात पॉइंट्स हैं जो नवल रविकांत के अकॉर्डिंग हमें आगे बढ़ने से रोकते हैं और मैं उनसे इन पॉइंट्स के लिए हंड्रेड परसेंट अग्री करता हूँ। एनीवेज, अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी फ्रेंड या फैमिली मेंबर के काम आ सकती है तो ये वीडियो आप उनसे जरूर शेयर कीजिए। और हाँ, स्टेबल मनी ऐप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिसे आप जरूर चेकआउट कीजिए। और हाँ, अगर आप ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस मिस नहीं करना चाहते तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन दबाना मत भूलिएगा। जल्दी हम आपसे दोबारा मिलेंगे। जय हिंद।